आज मैं आलू करी बना रही हूँ, बिल्कुल एकदम मसालेदार बनेगी। इसके सामने आप ढाबा और रेस्टोरेंट से लाना भूल जाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनती है। घर के सामान से ही बनाऊँगी और पनीर जैसे स्वाद आएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। कोई ऐसे इसके लिए बाहर से स्पेशली सामान नहीं ले आना पड़ेगा। एक बार इसे आप ट्राई कर लेंगे तो हमेशा ऐसे ही बनाएँगे। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आलू मसाला करी बनाने के लिए मैं तीन टमाटर ली हूँ। इसे अच्छे तरीके से धो ली हूँ। अब बड़े बड़े टुकड़े में काट ले रही हूँ। इसका पेस्ट बनाना है, इसलिए बड़े बड़े टुकड़े में काटी हूँ। इसमें कुछ और मसाले डालेंगे। इसके लिए मसाले ऐसे तैयार करके डालेंगे तभी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। ये धनिया पत्ती है जो मैं धोकर बारीक काट ली हूँ और एक चटनी जार ले ली हूँ। इसी में मैं टमाटर डाल दे रही हूँ और चार पाँच लहसुन की कलियाँ डाल दे रही हूँ और एक इंची अदरक का टुकड़ा छोटा कर ली हूँ। तीन हरी मिर्च डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा चुकंदर डाल दे रहा हूँ। इससे सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आता है और चुकंदर हेल्दी भी होता है। पानी नहीं डाली हूँ, पीस ले रही हूँ क्योंकि टमाटर में काफ़ी जूस होता है तो पीसने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसे पीस ले रही हूँ। इसके लिए ऐसे पीस कर टमाटर और मसाले डालेंगे ना, तभी इसकी करी जो होती है खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। आप चाहें तो काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन पेस्ट बनाकर डालेंगे तो मसाले बढ़िया तैयार होंगे। तो एक बर्तन में इसे निकाल ले रही हूँ। इस जार में थोड़ा सा पानी डालकर धो ले रही हूँ क्योंकि इसमें मसाले लगे हैं। इस पानी को मैं बाद में इस्तेमाल कर लूँगी इसकी करी में। तो ये हमारा मसाला तैयार हो गया। उबली हुई मैं चार आलू ली हूँ, जो उबाल कर मैं छील ली हूँ। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको ज़रूरत हो। गैस पर मैं एक कढ़ाई रखी हूँ, उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाली हूँ, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों और एक मीडियम साइज़ के प्याज काट के मैं डाल दी हूँ। इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, तब और मसाले ऐड कर लेंगे। सरसों का तेल से सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। थोड़ा सा सरसों का तेल पकाकर तब मसाले डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें करी पत्ता भी डाल दी हूँ। सरसों का तेल से अचार बनाते हैं तो अचार ख़राब नहीं होता है, बहुत टेस्टी बनता है। और कई तरह का अचार आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं जो पहले मैं शेयर करी हूँ आप सबके साथ। अब प्याज भी पक गई, इसमें कलर भी अच्छा आ गया है। जो मसाला तैयार करके रखी थी, टमाटर, लहसुन, अदरक, उसे डाल दे रही हूँ। अब इसी मसाले को अच्छे तरीके से पकाएंगे। जितना बढ़िया मसाला पकाएंगे उतना बढ़िया आलू मसाला करी बनेगी। मसाले को इतना पकाना है कि ये तेल छोड़ने लगे। थोड़ा सा मसाला और ऐड कर दे रही हूँ। आधा चम्मच हल्दी, दो चम्मच मैं धनिया पाउडर डाली हूँ और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ। मिर्च और नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो।
तो मसाले भूनूँगी। अभी जो गीला लग रहा है सूख जाएगा। जब थोड़ा सा पक जाए पाँच मिनट, उसके बाद कुछ गरम मसाले डाल दें अगर आपके पास समय से उपलब्ध हो तो। मैं डाली हूँ एक छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला। आप कोई भी मसाला डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। अभी मसाला पक चुका है, आप देख पा रहे होंगे लगभग छः सात मिनट तक भूनी, साइड में तेल छोड़ रहा है, देखें किनारे किनारे पर ये। अब मसाला हमारा पक गया, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसी तरीके से पकाकर आप बनाएंगे तो बहुत बढ़िया ये सब्ज़ी बनेगी। और जो चटनी जार में पानी डाली थी, मसाला लगा था ना, उस पानी को भी डाल दी मैं। थोड़ा सा पक जाए तब इसमें आलू डाल दें। मैं उबली हुई आलू डाल रही हूँ। इस तरीके से बड़ा बड़ा टुकड़ा करके डालेंगे तो देखने में भी अच्छी लगेगी सब्ज़ी और खाने में। पहले मैं इसलिए दिखा दी कि देखो बड़ा बड़ा टुकड़ा काटी हूँ, तो इसे मिला लूँगी। इतनी बढ़िया ये सब्ज़ी बनती है ना कि इसके सामने पनीर की सब्ज़ी खाना आप भूल जाएंगे। आप चाहें तो कच्ची आलू से बना सकते हैं, थोड़ा पकाना पड़ेगा पाँच मिनट, पाँच मिनट में आलू पक जाती है। अगर उबली हुई आलू से बनाएंगे तो सिर्फ मसाले तैयार करके उबली हुई आलू डाल देंगे तो पकाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बस थोड़ा सा जब पानी डालेंगे तो पाँच मिनट तक इसे पकाना पड़ेगा। और मसाले में अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। चार पाँच मिनट तक भूनेंगे मसाले के साथ ताकि सारे मसाले के स्वाद आलू के टुकड़े में आ जाए। जब आलू उबाल के डालें या कच्ची डालें तो ऐसे ही बड़ा बड़ा टुकड़ा काटें, छोटा टुकड़ा नहीं अच्छा लगता है जब आलू मसाला करी बनाते हैं तो। अभी मैं इसे तीन चार मिनट तक और भूनूंगी, बढ़िया से एकदम मसाला गाढ़ा हो जाए तब इसमें पानी डालूंगी। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें मसाले अपने इच्छा अनुसार डाल सकते हैं, कोई भी मसाले डाल दें, चाहे तो मैगी मसाला डाल दें या तो गरम मसाला डाल दें, जो पसंद हो आपको। इसमें एक चम्मच मैं नमक डाल दी हूँ और मिला दे रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। पाव भाजी मसाला डालेंगे और अच्छा टेस्ट आता है इसमें। तो अच्छे तरीके से भून ली हूँ। लास्ट में इसमें एक चम्मच भर के आमचूर पाउडर डाल दी हूँ। आमचूर पाउडर बाद में ही डालें, जब सब्जी अच्छे तरीके से भून जाए ना तब आमचूर पाउडर डालें। पहले डाल देंगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो इसे बढ़िया से मिलाकर इसमें मैं पानी डाल दूँगी। अब अच्छे तरीके से मिल चुकी है। पानी अपनी इच्छा अनुसार इसमें कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इस सब्जी में इसकी करी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मसालों का भी और जो टमाटर का पेस्ट बनाकर डाली हूँ, करी में अच्छा टेस्ट आने के लिए ही टमाटर को पीसी हूँ। तो मैं इसमें पानी डाल दी हूँ। पानी अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं दो कप पानी इसमें डाल दी हूँ। मिलाने के बाद मैं इसे कवर करके रख दूँगी लगभग चार पाँच मिनट के लिए।
चार मिनट हो गया, धीमी आंच पे पकाएंगे, पानी बढ़िया से पक जाएगा। जब पानी पक जाता है ना, तब सारे मसाले का टेस्ट पानी में आ जाता है, बहुत बढ़िया करी बनती है। लास्ट में इस सब्ज़ी के जान एक चम्मच भर के मैं कसूरी मेथी मसल के डाल दे रही हूँ। हाथ से मसलेंगे तो ये पाउडर हो जाता है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। यही तो इस सब्ज़ी का जान है। अगर समय पे उपलब्ध हो तो ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लेकिन कसूरी मेथी बाद में डालें, जब सब्ज़ी तैयार हो जाए तब। अब आलू को मैश कर दूंगी, दो चार टुकड़े महीन कर दूंगी ऐसे दबाकर। अभी गरम गरम है, बहुत आसानी से इसे मैश कर सकते हैं। तब इस करी में काफ़ी गाढ़ापन आ जाएगा। सारा टुकड़ा नहीं मैश करना है, बस कुछ टुकड़े मैश कर देंगे। तब थोड़ा सा सब्ज़ी जब ठंडी हो जाएगी ना तो इसकी करी गाढ़ी हो जाएगी। अब मैं गैस बंद कर दे रही हूँ। गैस बंद करके इसमें धनिया पत्ती डाल दे रही हूँ। पाँच मिनट ठंडा हो जाएगा तब मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसकी करी कितनी गाढ़ी हो जाएगी। बहुत बढ़िया सब्जी बनी है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। इसमें मैं धनिया पत्ती डाल दी हूँ, बस मिलाकर नीचे उतार दे रही हूँ। इसे आप पूरी, पराठा, रोटी कैसे भी खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि जब आप बनाकर खाएंगे तभी आपको पता चलेगा। अब पाँच मिनट हो गया, हल्का सा ठंडा हो गया है। मैं दिखा रही हूँ एक प्लेट में निकाल कर। जितना ज़्यादा ठंडी होगी ये सब्ज़ी उतना ज़्यादा गाढ़ापन हो जाएगा इसमें। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया। इस सब्ज़ी को कैसे भी खाएं, चावल के साथ बहुत अच्छी लगेगी। एक बार इस तरीके से आलू मसाला करी आप बनाएं, आपकी आलू मसाला करी कैसे बनी अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें और लाइक भी कर दीजिएगा।